Hello dear student, welcome back. तो इस वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूँ लार्ड एमहर्स्ट के बारे में, और इनका जो कार्यकाल था वो था 1823 से 1828 ईस्वी के मध्य में। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं लार्ड एमहर्स्ट को। लार्ड एमहर्स्ट, तो यहाँ से इसकी शुरुआत करते हैं। लार्ड एमहर्स्ट का कार्यकाल था 1 अगस्त 1823 से 13 मार्च 1828 ईस्वी तक। तो इसको यहाँ पे याद रखें अच्छे से, हालांकि मैंने इसे रेड कर दिया हुआ है। 1 अगस्त 1823 से 13 मार्च 1828 ईस्वी तक। पॉइंट नंबर दो में कहा गया है कि लार्ड एमहर्स्ट के कार्यकाल में बर्मा का प्रथम युद्ध जो 1824 से 1826 ईस्वी के मध्य तक चला और इस युद्ध का अंत 24 फरवरी 1826 ईस्वी को यांडबू की संधि से हुआ था। तो चलिए इसको अच्छे से समझ लेते हैं। तो देखो यहाँ पर लिखा गया है कि बर्मा का प्रथम युद्ध, हालांकि कई किताबों में इसको अलग तरह से लिखा गया है, जैसे कि प्रथम आंग्ल बर्मी युद्ध, इस तरह का लिखा गया है। तो ठीक है, एक ही बात है वो। वैसे तो ये युद्ध लगभग चला था दो वर्ष तक, यानी कि 5 मार्च 1824 से 24 फरवरी 1826 ईस्वी तक। तो इसको याद रखें यहाँ पर, ठीक है। और ये युद्ध किसके बीच में हुआ था? देखिए ये युद्ध हुआ था वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच और बर्मा का जो साम्राज्य था वहाँ के जो राजा थे उनके मध्य में हुआ था। तो इसमें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो भारत में थी उसकी विजय हो गई थी यहाँ पर। तो यहाँ पर लिखा है कि यांडबू की संधि, देखिए यांडबू की जो संधि हुई थी 24 फरवरी 1826 ईस्वी को। तो ये यांडबू क्या है इसको समझ लेते हैं। देखिए यांडबू एक गांव का नाम है जो बर्मा का, बर्मा कहें या म्यांमार कहें एक ही बात है, आप समझ लेना। तो बर्मा की जो पुरानी राजधानी थी जिसका नाम था आवा, लेकिन आवा को आधुनिक में रतनपुर कहा जाता है, जो बहुमूल्य पत्थरों के लिए बहुत प्रसिद्ध था और यह नगर इरावती नदी के किनारे स्थित था। हालांकि अब तो है थोड़े खंडर से डले रह गए हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है अब यहाँ पे। तो उससे लगभग 80 किलोमीटर दूर स्थित गांव था जिसका नाम था यांडबू। तो वहां पे ये संधि हुई थी, इसीलिए इस संधि का नाम यांडबू की संधि पड़ा था। यहाँ से शुरू होती हैं यांडबू संधि की कुछ प्रमुख शर्तें, तो चलिए वो भी जान लेते हैं। नंबर एक, एक अंग्रेजी रेजीडेंट रंगून में और एक बर्मा का राजदूत कलकत्ता में रहने लगा। देखिए यहाँ पर कहने का मतलब है कि एक अंग्रेज अधिकारी रंगून, रंगून आधुनिक म्यांमार में है, ठीक है, तो वहाँ रहेगा, और एक बर्मा का राजदूत यानी कि म्यांमार का एक राजदूत कलकत्ता में रहेगा। नंबर दो, नंबर दो में कहा गया है यहाँ पर मणिपुर को स्वतंत्र राज्य घोषित किया गया था। तो किस संधि के तहत किया गया था? ये किया गया था यांडबू की संधि के तहत किया गया था, ठीक है, तो इसको यहाँ पे याद रखें।
हालांकि दो शर्तें ही थी जो कि बहुत महत्वपूर्ण थी, इसीलिए मैंने इन दो शर्तों को ऐड किया। शर्तें तो और भी थी लेकिन वो इतनी महत्वपूर्ण नहीं थी। अगले पॉइंट में कहा गया कि लार्ड एमहर्स्ट के कार्यकाल 1824 ईस्वी में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह हुआ था, जिसका मुख्य कारण भारतीय सैनिकों ने समुद्र के रास्ते रंगून जाने से इनकार कर दिया था। देखिए इसको थोड़ा अच्छे से समझ लेते हैं। बैरकपुर का विद्रोह एक और विद्रोह था, आपका ध्यान पहुंच गया होगा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पे। देखिए अभी मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं, अभी मैं बात कर रहा हूं 1824 में जो विद्रोह हुआ था उसकी बात कर रहा हूं यहाँ पर। तो ये बैरकपुर कहाँ है? देखिए बैरकपुर आधुनिक पश्चिम बंगाल में है और ये हुगली नदी के किनारे स्थित है, तो इसको याद रखें यहाँ पे। इसका जो सैन्य विद्रोह हुआ था 1824 में, उसका क्या कारण था? देखिए उसका कारण ऐसा माना जाता है इतिहासकारों के द्वारा कि जो भारतीय सैनिक थे वो ऐसा मानते थे कि समुद्र के रास्ते अगर हम कहीं बाहर जाते हैं तो हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाता था, तो इसीलिए ये विद्रोह हो गया था, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि हम समुद्र के रास्ते कहीं बाहर जाएं। अगले पॉइंट में यहाँ पर कहा गया है कि लार्ड एमहर्स्ट ने 1826 ईस्वी में काम्बर मिअर के नेतृत्व में एक अंग्रेजी सेना भरतपुर भेजकर उस पर अधिकार कर लिया था। तो देखो यहाँ पर उसको समझ लेते हैं। 1826 में क्या हुआ था कि जो काम्बर मिअर के नेतृत्व में एक अंग्रेजी सेना भरतपुर, जो कि आधुनिक राजस्थान में है, ठीक है, उस समय जो राजा थे भरतपुर के, उनका नाम था बलवंत सिंह, उनके विरुद्ध भेजी थी इसी सेना। तो हालांकि ऐसा काफ़ी इतिहासकार मानते हैं कि अधिकार कर लिया था, लेकिन काफ़ी इस बात को नकारते हैं। वो कहते हैं कि अधिकार नहीं किया था, लास्ट में समझौता हो गया था दोनों के मध्य में, इस तरह के। ऐसा माना जाता है कि भरतपुर को राजा सूरजमल ने बसाया था और राजा सूरजमल भरतपुर के ही राजा थे, जिनका शासनकाल था 1756 से 1767 ईस्वी के मध्य में। अगले पॉइंट में कहा गया है कि 1828 ईस्वी में लॉर्ड एमहर्स्ट वापस इंग्लैंड चले गए और इसके बाद नए गवर्नर जनरल Lord William Bentinck को बनाया गया। तो यहाँ पर अगले वीडियो में आपको पढ़ाऊंगा लॉर्ड विलियम बेंटिक के बारे में। अगर आपको भारतीय संविधान भी पढ़ना है तो आप जागरण मंत्रा यूट्यूब पर सर्च करें तो एक चैनल आएगा, तो उस पर मैं भारतीय संविधान को पढ़ा रहा हूं, तो आप वहां पे जाके पढ़ सकते हो। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और एक नए वीडियो के साथ मैं जल्द आऊँगा।